कि Swarm यह प्राबल्लम कैसे आता है अज उसके बारे में जानते हैं एक और यह प्राबलम कैसा होता है वो भी जानते हैं जो मोल्ड की कविटी होती है जो मोल्ड है इसमें कविटी जो है है कि ओ इंजेक्स्ञ नो होने के पाथ मैं टीडल इंजेक्शन इसमें होने के पाथ फटा के इसके अंदर गोफो हिए उसका अकार जो हता है वा पूरा पूरा नहीं हो पाता है वह security हो जाता है उसे एंसाट मिलेक है जाता है जी या हमारा अच्छा प्रोड़क्ट आ है यह गूड प्रोडक्ट है कि इस ने हम गूरज प्रोड़क्ट है और अिविए तेहां इसे कटापीट कटा प्ता ता इतना दुर कए गैप हो जाता है इतना दूर मेटेरियल नहीं पहुंच पाता है यह होता है सॉट पीस तो यह नाट गूड होता है यह नाट गूड प्रोड़क्ट तो सॉट पीस मोल्ड की कविटी में मोल्ड की कविटी में इंजेक्शन स्ट्रोक होने के बाद होने के बाद कविटी में बनने वाला वास तो वाला वास तो यह प्रोड़क्ट का कर पूरा नहीं होता है तो उसे सॉट पिसकाते हैं कि इस सॉट पिस आने के निम्नकारण है और इसे कैसे सॉल्ट किया जा सकता है उसको भी जानते हैं तो सबसे पहले इसको इसवीय कम होने पाद सॉर्ट वेट जो हता है जिसे हम जो सॉट वेट सेट करते हैं उसको कम सेट कर देंगे तो यह हमारा मैटेरियल इतना मैटेरियल इंजेक्शन के दोरान मूल्ड में नहीं जाएगा तो इतना सॉट रह जाता है ब सॉट्वेट कम होगा सॉट्वेट कम सिट करेंगे तो कम माटेरा मोल्ड में तो मैटेरिया मोल्ड में कम इंजेक्ट होगा तो हमारा पूरा पीस नहीं बन पाएगा पूरा प्रोड़क्ट नहीं बन पाएगा इंजेक्शन प्रेशर पूरी तरह से ना लगने पर जो इंजेक्शन प्रेशर दिया जाता है इधर वह इंजेक्शन प्रेशर पूरी तरह से नहीं लगता है तो material पूरा अच्छे से उस mold में inject नहीं हो पाता है इसके कारण भी यह problem आता है Injection Pressure पूरी तरह ना लगने पाँ और Injection Time कम होने पर भी यह problem होता है Injection Time जो material हम इंजेक्ट करते हैं मोल्डे में तो कम time में इसे कुछ कम ही material जाता है तो कुछ ज्यादा short time हम set कर देते हैं तो पूरा पूरा material इसमें inject नहीं हो पाता है तो इससे problem होता है और इस problem को solve करने के लिए हम इंजेक्शन टाइम को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं और फिर जब इंजेक्शन प्रेशर पूरी तरह से नहीं लगता है तो इंजेक्शन प्रेशर मतलब इसको चेक करें कि करें इसका मतलब प्रेशर तुड़ा सा बढ़ाएं तो होगा और इससा सौर्ट वेट जो कम होता है तो इसको सौर्ट वेट बढ़ा के भी इसको solve किया जा सकता है और इंजेक्शन स्पीड ज्यादा होने पर इंजेक्शन स्पीड जब ज्यादा हो जाता है तो भी ये प्रावलम आता है तो इंजेक्शन स्पीड थोड़ा सा कम करके भी इसे solve कर सकते हैं और सबसे जो टेमप्रेचर होता है वो टेमप्रेचर भी अगर कम हो जाता है या कम कर दिये जाता है तो भी ये प्रावलम आता है टेमप्रेचर कम होने पर टेमप्रेचर कम हो जाता है तो भी ये प्रावलम आता है दोनों का टेमप्रेचर कम हो जाता है तो भी प्रावलम आता है बैरिल का भी टेमप्रेचर कम हो जाता है तो भी ये प्रावलम आ सकता है और मोल्ड का भी टेमप्रेचर अगर कम रहेगा तो भी प्रावलम ये आ सकता है या फिर से मोल्ड कंटेक्ट फोर्स जो हता है वो कम होने पर कि मोल्ड कंटेक्ट फोर्स यह कम मॉल्ड कंटेक्ट फोर्स भी कम हो जाता है तो भी यह प्रावलम आता है इस्प्रू बूस और नोजल की सही सेटिंग अगर नहीं होती है तो भी यह प्रावलम आती है इस्प्रू बूस और नोजल की सही सेटिंग नहों होने पर कि सही सेटिंग नो होने पर भी ये प्रवलम आता है और गेट जैसे क्या होता है इस प्रोगूस ये इस प्रोगूस होता है मारा इस प्रोगूस है कि इसका और फिर नोजल इन दोनों का सेटिंग अच्छे से नहीं रहता है तो भी इधर ये प्रवलम आता है क्योंकि जैसे अभी इसका थोड़ा इधर नहीं पाजाए और ये बूस की निप इधर है तो ये पूरी तरह से मैटेरिया अंदर इंजेक्ट नहीं होता होगा जिस सबक्राली इसके मूल्ल के अंदर जो गेट होते हैं जिसके राष्ल मेरे अंदर रहो में जाता है ये हो पीर ठोक्ट बनने के लिए जाता है और गेट होता है जोर चुटा हो जाता है तो भी ये प्रवलम आती है गेट के छोटे होने पर तैंक यू दोस्तों